हमारी आज की video talk the talk book पर है, जिसे एंजलो ने लिखा है, जो एक इंटरनेशनल बेस्ट सेलर और स्पीकर हैं। उनकी बुक्स बहुत सारी लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट की जा चुकी हैं। ये बुक बिज़नेस को बड़ी सक्सेस बनाने की इंपॉर्टेंस बताती है। ये सच में एक शॉर्ट एंड बेसिक बुक है। Talk the talk book communication tools की प्रूवन बुक है। इस बुक में बहुत सारे इंपॉर्टेंट सवालों के जवाब मिलते हैं, जैसे कि ऑब्जेक्शन को हैंडल कैसे करना है, ऑब्जेक्शन को हैंडल करने का कॉन्फिडेंस, नए लोगों से कांटेक्ट बनाना सिखाती है, सही प्रोस्पेक्ट की पहचान करना सिखाती है, टीम के लोगों को सही जानकारी देकर सभी को मोटिवेट करती है और नेटवर्क मार्केटिंग से क्या सब कुछ अचीव किया जा सकता है। Part one, commonly used power phrases, asking questions, key of effective communication. Great networkers पैदा नहीं होते, लेकिन बना जा सकता है। नेटवर्क मार्केटिंग बाकी दूसरी इंडस्ट्री की ही तरह है। बहुत से लोग इसको गॉड का गिफ्ट मानते हैं, पर यकीन कीजिए इस आर्ट को हार्ड वर्क और लगन के साथ सीखा जा सकता है। और फिर सच तो यह है कि हम सभी सीखने की कैपेसिटी और उसे प्रूव करने की इक्वल एबिलिटी के साथ जन्म लेते हैं। The power of dream building. क्या आप प्रेजेंट जॉब या बिजनेस से अपने सपने साकार कर सकते हैं? आप क्या और कैसे कर सकते हैं से ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उसको क्यों करते हैं। सपने आपके मोटिवेशन को बढ़ाते हैं। लोगों की शर्तों पर काम करके आपके कभी सपने पूरे नहीं होंगे। अपने सपने पूरे करने के लिए अपने आप के लिए काम करना होगा। कंटिन्यू आगे बढ़ने के लिए अपने अंदर छिपे हुए सपने को ढूंढ निकालना होगा। अपनी निगाहें लक्ष्य पर टिकाए रखें। बहुत सारे लोग उतने ही सपने देखते हैं जितने उनके पास पैसे होते हैं। उनके पास अपने सपने पूरे करने के लिए कोई अवसर नहीं है। हम सभी एक समान योग्यता के साथ जन्म लेते हैं और सबसे अलग बनने के अधिकार के साथ जीना चाहते हैं। अगर आपको नहीं पता कि आपको क्या चाहिए तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। सपना ही नहीं है तो पूरा क्या करेंगे? अपने कारण यानी वाई को ढूंढें इससे पहले कि वाई आपको ढूंढे। आपको क्या चाहिए? ज्यादा पैसा, मान सम्मान, घूमना फिरना, आजादी या फिर कुछ और। आप निराशा के पीछे भाग रहे हैं या अपने सपने के पीछे? पूरे एनर्जी के साथ अपने सपनों का पीछा करते रहें। सपना बड़ा है तो प्रॉब्लम्स नजर नहीं आएंगी। डेवलपिंग अ पॉजिटिव एटीट्यूड, ये आपके लिए अच्छा है या नहीं इसका फैसला सिर्फ आप ले सकते हैं, दूसरा नहीं। अगर प्रॉब्लम आपको फ्यूचर चेंज करने में आ रही है तो सबसे पहले अपना एटीट्यूड बदलें। सक्सेसफुल लोग हर दिन कुछ न कुछ सीखते हैं क्योंकि वो हमेशा सीखने के लिए रेडी रहते हैं। विनर हमेशा आगे बढ़ते हैं, पीछे नहीं देखते हैं। धन्यवाद का एटीट्यूड हमेशा शांति, खुशी और कॉन्फिडेंस लेकर आता है, इसलिए हमेशा थैंकफुल रहें।
Understanding principles of success. Success तब मिलती है जब अपॉर्चुनिटी को रेडीनेस मिलती है। कामयाब लोग वो सब करते हैं जो नाकामयाब लोग नहीं करते। कामयाब लोग अपनी किस्मत को खुद लिखते हैं। सक्सेस एक मंजिल नहीं है, बल्कि उस मंजिल तक पहुँचने का रास्ता ही सक्सेस है। हार्डवर्क आपको लकी बनाता है। ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के बीच का डिफरेंस बस थोड़ा सा ज़्यादा हार्डवर्क होता है। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आपको अनकंफर्टेबल में कंफर्टेबल होना सीखना पड़ेगा। वर्क, परसिस्टेंस एंड कमिटमेंट। अपने किंतु परंतु से बाहर निकलकर काम करें। इस बिज़नेस को नहीं करने के दो तरीके हैं, या तो स्टार्ट ही ना करें या इसको क्विट कर दो। प्रोडक्टिविटी की तुलना कभी एक्शन से नहीं करें। अगर स्टार्ट नहीं करोगे तो खत्म कैसे करोगे? अगर इस बिज़नेस में ग्रोथ के लिए किसी को ब्लेम कर रहे हो तो सबसे पहले मिरर देखो। आप या तो पैसा बनाएँगे या बहाने, दोनों एक साथ बनाना पॉसिबल नहीं है। ऊँची उड़ान भरने से पहले ज़मीन से तो उठो। जीतने वाले छोड़ते नहीं और छोड़ने वाले जीतते नहीं। सवाल ये नहीं है कि बिज़नेस चलता है या नहीं, सवाल तो ये है कि आप इसमें चलेंगे या नहीं। Making the system work for you. Shortcut का कोई शॉर्टकट नहीं होता, सिस्टम ही शॉर्टकट है। एक्सपीरियंस सबसे बड़ा टीचर है, किसी और के एक्सपीरियंस से सीखना सबसे बड़ी समझदारी है। सभी इस बिज़नेस में आएँगे, कोई आज या तो कोई कल। हम प्रोडक्ट बेचने का बिज़नेस नहीं करते, लोगों की लाइफ अच्छी बनाने का बिज़नेस करते हैं। सिस्टम का पार्ट बने और फिर अपना सिस्टम बनाएँ। हम बिज़नेस की हेल्प से लोगों की लाइफ अच्छी बनाते हैं, ना कि लोगों से बिज़नेस बिल्ड करते हैं। जो ज़्यादा प्लान दिखाएगा वही जीतेगा। टेकिंग एक्शंस गेटिंग रिजल्ट्स। आज मैं वो सब करूँगा जो आज सब नहीं कर रहे हैं, जिससे कल मैं वो पा सकूँगा जो और लोग नहीं पा सकते। जब आप कोशिश करना छोड़कर काम करना स्टार्ट कर देंगे तो आप आगे बढ़ने लगते हैं। दो चीज़ें होती हैं, बहाने या रिजल्ट्स। बहानों को काउंट नहीं किया जा सकता। जिसे कंट्रोल कर सकते हैं उसे कंट्रोल करें, जिसे ना कर सकें उसे स्वीकार करें। दोनों के बीच का अंतर समझें। बिल्डिंग लाइफ लॉन्ग रिलेशनशिप्स। लोगों को मतलब नहीं है कि आप क्या जानते हैं, जब तक उन्हें ये नहीं पता कि आप उनकी केयर करते हैं। इस बिज़नेस को बड़ा करने के लिए दिल बड़ा होना चाहिए। नेटवर्किंग 100% लोगों का बिज़नेस है। लोगों के साथ दूरियाँ कम करें, ना कि दीवारें बढ़ाएँ। लोग अपनी जरूरत के अनुसार काम करते हैं, आपकी नहीं। Duplication the key of networking. Duplication का मतलब हार्ड वर्क नहीं है, स्मार्ट वर्क है। आप जो भी करेंगे, गुड या बैड, आपकी टीम भी वही करेगी। डुप्लीकेशन के लिए ज़रूरी है हर काम को आसान बनाएँ जिससे सभी इसे समझ सकें। डुप्लीकेशन टाइम और मनी दोनों एक साथ बनाने का अवसर प्रदान करता है। समझें कि क्या आप अपने आप को डुप्लीकेट करवाना चाहोगे। इस बिज़नेस में आप पैसे के साथ टाइम भी बना पाएँगे। नेटवर्क में आपकी इनकम आपके हार्डवर्क पर डिपेंड करती है, आपकी कंडीशन या फिर पोस्ट पर नहीं। ये एक सिंपल बिज़नेस है, इसे कॉम्प्लिकेट ना बनाएँ। कुछ भी नया करने से पहले अपने अपलाइन से बात ज़रूर करें। Accepting the challenge of leadership एक टीम की स्पीड उसके लीडर पर डिपेंड करती है। लीड करें, फॉलो करें। जो आप नहीं करते, वो आप किसी और को करने के लिए नहीं बोल सकते। आपको तीन टाइप के लोग मिलेंगे। एक जो आज करेंगे, एक जो कल करेंगे और एक जो करते और छोड़ते रहेंगे। किसी को लीडर बनाने के बदले उसे ढूंढना ज़्यादा आसान है। आप यहाँ दोनों काम कर सकते हैं। बॉस सिर्फ़ ऑर्डर देता है, लेकिन लीडर साथ मिलकर काम करता है। अगर आप करोड़ों रुपए वाले बिज़नेस के बारे में बात करने जा रहे हैं तो आप अपने आप को वैसे ही ड्रेसअप भी करें। नर्चरिंग पर्सनल ग्रोथ अगर आप वही कर रहे हैं जो पहले करते थे तो आपको रिज़ल्ट सेम ही मिलेंगे। अपने भाग्य का फैसला आप नहीं करोगे तो कोई और कर देगा। चेंज के लिए आपको चेंज होना होगा, बेटर के लिए आपको बेटर होना होगा। खुद को ढूंढे नहीं, बल्कि खुद को क्रिएट करना है। जो आगे नहीं बढ़ता वो मरे हुए के समान है। अगर रिजल्ट्स आपको अच्छे नहीं मिल रहे तो आप अपने काम के तरीके और अप्रोच में चेंज करें। गोल सेटिंग अगर आपको कुछ पाने की चाहत नहीं है तो इसका मतलब है कि आपको सब कुछ मिल चुका है। नज़र हमेशा प्राइस पर रखें, उसकी कीमत पर नहीं। कल के प्लान के साथ आज में जिए। प्लान नहीं बनाते इसलिए फेल हो जाते हैं। पहले प्लान बनाएँ, फिर उसके अनुसार काम करें। बिना टारगेट के काम करना आईज क्लोज करके निशाना लगाने जैसा है। Learning to earn through knowledge wisdom and common sense हमारा माइंड एक पैराशूट के समान है जो खुलने पर ही सही काम करता है। बुद्धिमान खोजबीन करता है जबकि फूल आसानी से मान लेते हैं। फ्रांसिस बैकन ने कहा था कि ज्ञान में बहुत पावर है, पर जब हम इसे यूज़ नहीं करते तो ऐसी शक्ति किसी काम की नहीं है। सही डिसीज़न लेने के अनुभव आते हैं और अनुभव रॉन्ग डिसीज़न से आता है। सिस्टम से अच्छा कोई टीचर नहीं है। Overcoming fear of failure winner कभी छोड़ते नहीं हैं और छोड़ने वाले कभी विनर होते नहीं। फेलियर कभी निश्चित नहीं होती, पर क्विटिंग परमानेंट होती है। फेल होने में कैसी शर्म, कोशिश नहीं करने में शर्म है। सिर्फ़ डरने से डरना चाहिए। Making money and finding freedom पैसे से खुशियाँ नहीं खरीदी जा सकती, पर खुशियों की चाबी खरीदी जा सकती है। थोड़े पैसे से आप थोड़ा खुश हैं तो ज़्यादा पैसे से ज़्यादा खुश होंगे। पैसा सबसे अच्छा सेवक है, पर सबसे खराब स्वामी। एक्स्ट्रा पैसे का आप क्या करोगे? जमा करोगे किसके लिए? यूज़ करोगे किस पर? जितना ज़्यादा पैसा, उतने ज़्यादा ऑप्शंस। जो लोग बहाने बनाते हैं, वो लोग कभी पैसे नहीं बनाते।
पार्ट टू कॉन्टैक्टिंग हमारे बिज़नेस में दो तरह के लोग हैं। एक जो प्रोडक्ट को आगे बढ़ाते हैं और दूसरे जो बिज़नेस बिल्डर होते हैं, वो बिज़नेस को आगे बढ़ाते हैं। अगर आप बिज़नेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, बिज़नेस बिल्डर बनना चाहते हैं तो आपको हर रोज नए लोगों से बात करनी होगी। नए कॉन्टैक्ट के साथ आपका गोल है कन्वर्सेशन बनाए रखना, उनके साथ बॉन्ड बनाना और ट्रस्ट बढ़ाना। उनका कॉन्टैक्ट नंबर होना बहुत ज़रूरी है ताकि उनसे हफ़्ता दस दिन में दोबारा बात की जा सके। हर जगह लोगों से बात करने की अपॉर्चुनिटी को पकड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बात करें। लोगों से क्या कहें? अगर आप नहीं जानते कि लोगों से क्या कहना है तो फॉर्म वर्ड का यूज़ करें। सबसे पहले हम लोगों से बात करते हैं और बात करके पता लगाते हैं कि जिसे हम बिज़नेस में लाना चाहते हैं, वो बिज़नेस पार्टनर बनने के लायक भी है या नहीं। फॉर्म क्वेश्चन एफ़ फैमिली घर परिवार, क्या आप मैरिड हैं? शादी के कितने साल हो गए? आपके लाइफ पार्टनर का नाम जान सकता हूँ। आपके कितने बच्चे हैं? उनकी एज क्या है? वो आपको काफ़ी बिज़ी रखते होंगे। आप कहाँ के रहने वाले हैं? यहाँ कितने टाइम से रह रहे हैं? आपका बचपन कहाँ गुजरा? यहाँ आप कहाँ रहते हैं? क्या आपको वो जगह पसंद है या कहीं और शिफ्ट होने की सोच रहे हैं? ओ ऑक्यूपेशन नौकरी। आप वर्किंग हो, कहाँ काम करते हो? आपकी लाइफ पार्टनर क्या करते हैं? आप कितने साल से वहाँ काम कर रहे हैं? आपने इसे ही क्यों चुना? आपको ये काफ़ी पसंद होगा। क्या आपने कुछ और करने के बारे में सोचा है, जैसे खुद का बिज़नेस? आर रिक्रिएशन मन बहलाना। फन के लिए आप क्या करते हैं? आपके हॉबीज क्या हैं? वेकेशन के लिए आप कहाँ जाना पसंद करते हैं? इस साल वेकेशन में कहाँ जाने का प्रोग्राम है? एम मनी पैसा। क्या आपको जितनी ज़रूरत है उतना पैसा बना लेते हैं? अगर आपके पास टाइम और मनी दोनों हो तो आप क्या करना पसंद करेंगे? क्या आप एक्स्ट्रा इनकम बनाना चाहते हैं? अगर चाहते हैं तो उसके बारे में कुछ सोचा है। आपकी जो भी जॉब है, बहुत अच्छी है। आपको क्या लगता है इस प्रेजेंट जॉब में आप जो भी अर्न कर रहे हैं, उनसे सभी ड्रीम्स फुलफिल हो सकते हैं? One final question. Form process को कंप्लीट होने के बाद फॉलो अप कॉल के रास्ते ओपन हो जाते हैं। फाइनल क्वेश्चन पूछें, क्या आपके पास एक्स्ट्रा इनकम बनाने के लिए गुड अपॉर्चुनिटी है? अगर हाँ तो मुझे ज़रूर बताना। अगर मुझे कुछ मिला तो मैं बताऊँगा। उनके नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर करें। आठ दस दिन के अंदर कभी भी फॉलो अप कॉल कर सकते हैं। बिज़नेस के स्टार्ट में पाँच दस लोगों के साथ हर रोज बात कर अपने नंबर ऑफ़ लिस्ट को इंक्रीज कर सकते हैं और कोल्ड को वार्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। सेटिंग द अपॉइंटमेंट जब आप लोगों को बताने के स्टेज में आ जाएँ तो फिर अगेन कॉल करते हैं विथ फुल एनर्जी ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम जितने एक्साइटेड और एनर्जेटिक होकर अपनी बात कहेंगे, सामने वाले भी उसी एनर्जी के साथ बात करेंगे। ये हमेशा हमें अपने माइंड में रखना है। कुछ समय पहले मैंने आपको बताया था कि मैं एक बिज़नेस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूँ। थोड़ी और जानकारी लेने के बाद पता चला कि अगर हम साथ मिलकर काम करें तो तुम भी अच्छा मनी कमा सकते हो। तो हम मिल रहे हैं मंडे या फ्राइडे, आप बताओ। फ्राइडे नाइट 6 पीएम में आ जाओ, साथ में कॉफ़ी पीते हैं, जब उसकी तरफ़ से ओके हो तभी फ़ोन कट करें। पार्ट थ्री इनवाइटिंग शादी से पहले किसी को डेट करते हो मतलब आप उसको ज़्यादा जान रहे हो। बिज़नेस में भी सेम चीज़ है। कांटेक्ट करने का मेन पर्पस है लोगों को बिज़नेस के लिए क्वालिफाई करना और ये पता लगाना कि ज़िंदगी में कुछ ज़्यादा ढूंढ रहे हैं या नहीं। और इनवाइटिंग का पर्पस है प्रोस्पेक्ट को प्लान देखने के लिए स्पेसिफिक टाइम और जगह के लिए कमिटमेंट लेना। एक्साइटेड और कॉन्फिडेंट बने रहो, लोग बिज़नेस प्लान से नहीं, बल्कि आपके बिलीव और एक्साइटमेंट से अट्रैक्ट होते हैं। शॉर्ट में कहें, बेकार की बातें बोलने से बचें। भूले से इनवाइट को प्रेजेंटेशन नहीं बनाएँ, सिर्फ़ और सिर्फ़ इनवाइट करें, कंट्रोल बनाए रखें। अवसर आपके पास है, ना कि उसके पास। प्लान आप दिखाएँगे, सब कुछ आपके पास है, इसलिए इन सबसे केयरफुल रहें। हमेशा सच बोलें, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म बिज़नेस है और हमें साथ साथ काम करना है। मेकिंग अ लिस्ट आप जब भी कभी मार्केट जाते हो तो आप कुछ सामान लेना है तो पहले हम एक लिस्ट बनाते हैं और हर चीज़ एक प्रॉपर वे में स्टार्ट होती है। अगर घर में कभी पार्टी अरेंज करते हो तो पहले इनवाइट करने वालों की लिस्ट बनाते हैं। ये बिज़नेस भी स्टार्ट और एंड लिस्ट से ही होता है। अगर आपको लिस्ट बढ़ानी है तो उसके लिए एक ग्रेट टिप है, उन सब के नाम लिखो जिनको आप जानते हो और जो आपको जानते हैं। अगर आप एक टीचर हैं तो आप अपने स्कूल के सभी टीचरों को जानते ही होंगे, सभी किड्स के पेरेंट्स को भी जानते होंगे। अगर आप 100 स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं तो 100 नेम आपके लिस्ट में ऐड हो जाएँगे। Setting one on one appointment. जब मैं आपसे मिलूँगा तो आपको इसकी डिटेल्स बताऊँगा। डिटेल में बात करने के लिए एक से दो घंटे का टाइम लगेगा। हम कब मिल सकते हैं, ट्यूसडे और थर्सडे? पर यह सवाल आता है कंपनी करती क्या है, इसके बारे में डिटेल जानने के लिए हमें साथ बैठना होगा। हम कब मिल सकते हैं, ट्यूसडे या थर्सडे? मैं आपसे कोई प्रॉमिस नहीं कर रहा, बट हो सकता है ये आपके लिए ही हो। Part four, qualifying prospects before showing the plan. अपने प्रोस्पेक्ट्स को क्वालिफाई करने के लिए अप्रोप्रिएट क्वेश्चंस पूछें। ड्रीम्स के बारे में बात करें। अगर टाइम और मनी की प्रॉब्लम्स नहीं हो तो आप क्या करना पसंद करेंगे? वो कौन सा काम है जो आपको पसंद है पर आप प्रेजेंट जॉब के कारण नहीं कर पा रहे हैं? क्या आप अपनी जरूरत के अनुसार इस जॉब से पैसे बना लेते हैं? सीरियसनेस चेक करना। ये सच है ना कि आप अपनी इनकम बढ़ाने के लिए कुछ एक्स्ट्रा सोर्स की तलाश में हैं? आप सीरियस तो है ना, या ऐसे ही कुछ देख रहे हैं?
ड्रीम के लिए कमिटमेंट लेवल चेक करें। अगर आपको अपने सपने पूरे करने का एक अच्छा मौका मिल जाए तो आप हर वीक कितने घंटे काम करने को रेडी हो? उस ड्रीम को पूरा करने का कोई दूसरा तरीका है या नहीं? अब एक लास्ट क्वेश्चन, क्या आप अपने सपने पूरे करने के लिए आपके पास कोई और रास्ता है, जैसे आपकी लॉटरी लगने वाली हो या आपके ग्रैंड पेरेंट बहुत पैसे छोड़ गए हैं? अगर वो ना कह रहे हैं तो वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि अपना सपना पूरा करने के लिए उनके पास कोई और साधन नहीं है। उनके सपने पूरे करने के लिए आप अपना प्लान दिखा सकते हैं। Part five, answering questions and handling objections. हर कोई इस बिजनेस को नहीं समझेगा। बाहर बहुत नेगेटिविटी है। बहुत से लोगों को इस बिजनेस के बारे में बहुत सी गलत सोच है। तीन सवालों का जवाब देने के लिए प्रिपेयर रहें जो 90% कॉल्स पर पूछा जाता है। आप किस बारे में बात कर रहे हैं? बिजनेस क्या है? क्या ये सेलिंग बिजनेस है? क्या ये एमएलएम है? क्या ये नेटवर्क मार्केटिंग है? अगर सवाल ये है कि आप किस बारे में बात कर रहे हैं और बिजनेस क्या है, तो हमारा जवाब होना चाहिए, जब हम मिलेंगे तो मैं आपको इस बारे में डिटेल्स में बताऊंगा। आपके लिए ट्यूसडे ठीक रहेगा या थर्सडे? अभी मैं कहीं के लिए लेट हो रहा हूं, मैं आपको कॉल बैक करता हूं जैसे ही मेरे पास थोड़ा टाइम होगा आराम से बात करने के लिए। ये ठीक रहेगा? फिर थोड़े दिन में उनको कॉल करें। अगर क्वेश्चन है क्या ये सेलिंग है, इसका जवाब होना चाहिए, अच्छा एक बात बताओ, तुमको सेलिंग पसंद है? उनका रिप्लाई कुछ भी हो सकता है। जब हम मिलेंगे मैं इसके बारे में डिटेल्स में बताऊंगा। अगर वो दोबारा सेम चीज पूछें, उनसे पूछें क्या आपको सेल करना पसंद है? मैं नहीं जानता आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं आपको कुछ सेल करना चाहता हूं। मुझ पर विश्वास करें, मैं जब आपको मिलूंगा आपको कुछ भी खरीदना नहीं होगा। अगर सवाल ये है कि क्या ये नेटवर्क मार्केटिंग है और एमएलएम है, अगर आप इस सवाल का जवाब विद कॉन्फिडेंस देते हैं तो आपकी सक्सेस की गारंटी है। वो लोग अपने अपने कामों में बेस्ट हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। हम लोग बेस्ट के साथ हैं। जब मिलेंगे तब मैं ज्यादा टाइम लेकर समझा पाऊंगा कि कंपनी का रोल क्या है। सो कब फ्री हो, ट्यूसडे या थर्सडे, देन अपॉइंटमेंट फिक्स कर लें। How to handle objections. बहुत बार लोग कहते हैं नहीं हम नहीं कर सकते, उसका रीजन वो ये सब देते हैं। फेल हो जाने का डर, रिजेक्शन का डर, कॉन्फिडेंस की कमी, गलत चीजों की वजह से मिसकंसेप्शन। अगर आपके प्रोस्पेक्ट्स बिल्कुल नेगेटिव है तो आप ऐसा कुछ नहीं कर सकते जिससे वो अपना मन बदल लें। सो बेस्ट थिंग ये है कि आप प्रोस्पेक्ट ही बदल लें। नेक्स्ट प्रोस्पेक्ट को कॉल करें। कामिंग द वाटर्स. यहाँ कुछ टिप्स हैं जिनसे ऑब्जेक्शंस को हैंडल किया जा सकता है। ध्यान से सुने, बीच में रोके नहीं, आर्ग्यू नहीं करें, उनकी फीलिंग्स को समझें, उनके मना करने के रीजन को समझें ताकि आप क्लियर आंसर कर सकें।
ऐसे वर्ड्स यूज़ करें, feel, felt, found, appreciate, understand, realise. मैं समझ सकता हूँ जो आप बोल रहे हैं। जो आप बोल रहे हैं मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। मुझे भी ऐसा ही लगा था जब मैंने ये रियलाइज़ किया। आपका रेस्पॉन्स हमेशा छोटा और टू द पॉइंट होना चाहिए। Handling the 15 most common objection. मेरे पास टाइम नहीं है। आपके पास क्या करने का टाइम नहीं है, ज़्यादा पैसे कमाकर अपनी लाइफ जीने का। इसके बारे में मुझे पहले से पता है। क्या आप अपनी प्रेजेंट जॉब से वो सब पा सकते हैं जो आपकी चाहत है? मुझे लगता है कि इस बारे में और ज़्यादा जानने के लिए साथ मिलकर बैठते हैं और कोशिश करते हैं कि फ्यूचर में क्या और कैसे मिल सकता है। मैं ये नहीं कर पाऊँगा। मैं आपकी फीलिंग समझ सकता हूँ। अगर आप इस बिज़नेस में होते तो आप मुझे प्लान दिखा रहे होते। ये मेरे काम का बिज़नेस नहीं है। इसमें ऐसा क्या है जो आपको पसंद नहीं है? विनर के साथ काम करना या अपनी शर्तों पर अपनी लाइफ जीना। इस तरह के बिज़नेस कभी काम नहीं करते। आप एक बात बताएँ, क्या आप डिसीजंस गलत अजम्पशंस पर लेते हैं या सॉलिड फैक्ट्स पर? तो आपको नहीं लगता कि आपको और ज़्यादा इंफॉर्मेशन रिसर्च करना चाहिए ताकि आप इंटेलिजेंट डिसीज़न ले सको? इस बारे में सोचने का मौका दें। मैं आपकी फीलिंग्स की कदर करता हूँ, पर क्या मैं जान सकता हूँ कि आप किस बारे में सोचना चाहते हैं? ज़्यादा पैसा कमाने के बारे में या उसे यूज़ करने के बारे में? या आप इस बिज़नेस को बढ़ाकर इससे बहुत पैसा बनाकर अपना और अपने परिवार का फ्यूचर सिक्योर करने के लिए सोचना चाहते हैं? क्या ये इलीगल पिरामिड स्कीम तो नहीं है? अब मुझे समझ में आया कि आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में मुझे भी ऐसा ही लगा था। पर इसके बारे में जब मैंने जाना तो मुझे अपने सारे सवालों का जवाब मिल गया। ये एक लीगल बिज़नेस है। इसमें पहले आने वाले लोग अमीर बन गए, बाद वाले नहीं। अगर मेरे बिज़नेस पार्टनर भी कुछ साल पहले ऐसा सोचते तो वो आज भी गरीब और होपलेस होते। मेरे पास पैसे नहीं है। क्या आप इस प्रॉब्लम का परमानेंट सॉल्यूशन चाहते हैं? एक चीज़ बताएँ, अगर आप जो अभी कर रहे हैं वही करते रहे, तब आपके पास क्या ज़्यादा पैसा होगा? बहुत सारे लोग इसमें शामिल हो चुके हैं, लोग खत्म हो गए तो। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, सभी के पास टीवी है, रेफ्रिजरेटर है, क्या मार्केट में ये मिलना बंद हो गया? सेलिंग तो बंद नहीं हुई। मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ जिन्होंने ये स्टार्ट करके छोड़ दिया। हाई स्कूल में पढ़ने वाले बहुत बच्चे हर साल फेल हो जाते हैं तो वो क्या पढ़ना छोड़ देते हैं? ये बिज़नेस काम करने वालों के लिए ही काम करता है। मैंने ये पाया कि दूसरों की फेलियर से डिसीजंस बनाने से बेटर है दूसरों की सक्सेस पर अपने डिसीज़न लिए जाएँ। हमारा बिज़नेस ट्रायल पर नहीं है, बल्कि सवाल ये है कि क्या आपके पास रीजंस हैं जो ये आपके लिए भी काम करे। मैं अपने फ्रेंड्स और फैमिली को इसमें फंसाना नहीं चाहता। एक इंडस्ट्री स्टैटिस्टिक्स में बताते हैं कि आने वाले 10 से 20 साल में 50 परसेंट लोग इस इंडस्ट्री में शामिल होंगे। ये सिर्फ़ सुनने में अच्छा लगता है। मैं आपकी फीलिंग समझ सकता हूँ। कई बार चीज़ें जो सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, वो अच्छी होती भी हैं।
बट आप इसके बारे में जितना ज़्यादा इन्वेस्टिगेट करते हो, उतना ज़्यादा बेहतर पाते हो। यहाँ कंपटीशन बहुत है, यही तो बेस्ट है। जब आप उतने सक्सेसफुल होंगे जितने हम हैं, तब आप कंपटीशन की चिंता मत करो, वो आपकी चिंता करेंगे। इस इंडस्ट्री में बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे से आपका क्या मतलब है? क्या आप जानते हैं कि ये पॉपुलेशन के हिसाब से बढ़ता रहता है? Part six, follow up to follow through. Four steps to effective follow ups. Follow through एक प्रोसेस है, इसके लिए अनेक मीटिंग्स की ज़रूरत हो सकती है। इमेजिन करें जैसे वो आपके बिज़नेस में शामिल हो चुके हैं, फिर उसी के जैसा बिहेव करें। लिस्ट बनाएँ और उसमें से 20 के नाम सिलेक्ट कर उन्हें प्लान दिखाएँ, उन्हें सिस्टम से जोड़ें। इसके लिए कुछ बुक्स, वीडियोस शेयर करें, प्रोडक्ट के बारे में बताएँ, अपने अपलाइन से मिलाएँ। पार्ट सेवन, पार्टिंग वर्ड्स। आप क्या बिल्ड कर रहे हैं? सक्सेस होने के लिए पॉजिटिव थॉट की ज़रूरत है। किसी भी काम को करने का रीजन यानी उसको कैसा करना है, यानी हाउ से स्ट्रांग होता है। एक बार एक अजनबी एक इमारत के पास ही खड़े होकर इमारत को बनाते देख रहा था। वहाँ बहुत सारे लेबर्स काम कर रहे थे। सभी परेशान थे गर्मी से और थकान से, पर एक लेबर स्माइल के साथ अपना काम कर रहा था और कुछ गुनगुना रहा था। तभी उस अजनबी ने उस लेबर से पूछा, सभी तो काम करते करते परेशान हो गए और आप मुस्कुरा रहे हैं। तो उस लेबर ने जवाब दिया, मैं यहाँ बनने वाली इमारत के बारे में सोचकर खुश हो रहा हूँ। ठीक इसी तरह हमें आज की प्रेजेंट सिचुएशन से परेशान ना होकर अपने सक्सेस की की को समझना है और ज़िंदगी के सुनहरे दिन की चाहत को बरकरार रख हमेशा आगे बढ़ना है और बढ़ते जाना है। Thank you दोस्तों, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। I hope आपको network marketing, direct selling industry से रिलेटेड बहुत सारे नए इनपुट्स मिले होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इमीडिएटली इस चैनल को सब्सक्राइब करें। पसंद आने पर वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें और।